हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इजी किचन हैक्स में। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर का पराठा और मटर की कचौरी। एक ही तरीके की स्टफिंग तैयार करेंगे और एक ही तरीके का डो होगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मटर का पराठा बनाने के लिए या फिर कचौरी बनाने के लिए हमें चाहिए मटर। ये मैंने दो कप मटर का इस्तेमाल किया है और ये फ्रेश मटर है। हम एक पैन गरम करेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। थोड़ा सा गरम हो जाए तो हम यहाँ पे डाल देंगे लहसुन। अब यहाँ हम डाल देंगे मटर। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ जिंजर पेस्ट, अदरक का पेस्ट। अगर आप खड़ा अदरक डाल रहे हैं तो आप लहसुन के साथ डाल सकते हैं। अब यहाँ मैं डाल रही हूँ हरी मिर्च, मैं चार हरी मिर्च डाल रही हूँ। तीखा आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार ताकि मटर जल्दी से पक जाए। इसमें अभी काफ़ी मॉइस्चर है इसलिए मैं पानी नहीं डाल रही हूँ। अगर आपको लग रहा है कि आपका मटर जल जाएगा या फिर ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें आधा कप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब इसे मैं एक मिनट के लिए ढक देती हूँ और गैस की फ्लेम को लो रखेंगे। एक से दो मिनट के बाद हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। अगर मटर यहाँ पे पक गए हैं तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और अगर नहीं पके हैं तो आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल करके इसे अच्छी तरीके से पका लीजिए। यहाँ पे मेरे मटर रेडी है, पक गए हैं। गैस की फ्लेम को मैं बंद कर देती हूँ और मटर को हम अच्छे से ठंडा होने देंगे। यहाँ पे ये मटर अच्छी तरीके से ठंडा हो गया है। फ्रेंड्स, अब आप चाहें तो इसे ग्राइंड कर लीजिए या फिर आप मैशर की हेल्प से अच्छी तरीके से मैश भी कर सकते हैं। मटर मैंने ग्राइंडर में डाल दिया है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया। धनिया आप चाहें तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और अब इसे मैं ग्राइंड कर लूँगी। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और आपको दरदरा सा पीस लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है और इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। और ये थोड़ा दरदरा सा ही है, बहुत ज़्यादा बारीक पेस्ट नहीं बनाना है आपको इसका। अब इसे निकाल लेते हैं इस बोल में। जैसे कि आपने देखा कि मैंने इसमें बिल्कुल भी गरम मसाले का इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि किसी किसी रेसिपी को अगर सादगी के साथ कम इंग्रेडिएंट्स में बनाया जाए तो ज़्यादा अच्छा बन करके तैयार होता है। वैसे अगर आप चाहें, आपको पसंद है तो आप थोड़े बहुत गरम मसाले भी इसमें डाल सकते हैं। ये फिलिंग ऐसे ही खाने में इतनी टेस्टी लग रही है, पराठा बनने के बाद तो बस मज़ा ही आ जाएगा। अब यहाँ पे एक बोल में हम ले लेंगे गेहूँ का आटा। डेढ़ कप गेहूँ का आटा हम ले लेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच घी, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार।
इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगी कि यहाँ पे मैं इसे गेहूँ के आटे में बना रही हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा हेल्दी रखना चाहती हूँ इसे। अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी खाना चाहते हैं और ज़्यादा खस्ता कचौरी आपको पसंद है या फिर पराठा, तो फिर आप मैदे का इस्तेमाल करिएगा। तो आप या फिर आप आधा मैदा आधा गेहूँ के आटे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी और हम आटा गूँथ करके तैयार कर लेंगे। अगर आप मटर का पराठा बना रहे हैं तो आप आटे को थोड़ा सा गीला गूँथिएगा, थोड़ा सा लूज़ रखिएगा। और अगर आप कचौरी बना रहे हैं तो आप आटे को थोड़ा सा टाइट गूँथिएगा, थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आटा गूँथ करके तैयार है, इसे रखते हैं साइड में। तो मैं सबसे पहले कचौरी बनाऊंगी, उसके बाद आपको पराठा बना करके दिखाऊंगी। कचौरी आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से बना सकते हैं, आप जितना बड़ा बनाना चाहते हैं। देखिए, इस तरीके से थोड़े से बॉल्स मैंने कट कर लिए हैं और सूखे आटे में डिप करने के बाद मैं इसे इस तरीके से कटोरी की तरह थोड़ा सा बना लूँगी। इसके अंदर बीच में हमें स्टफिंग करनी है। पराठे में और कचौरी में दोनों में स्टफिंग सेम तरीके से होती है। ये देखिए, अब यहाँ पे हम डालेंगे ये मटर और इसे बंद करेंगे। देख रहे हैं, जो एक्स्ट्रा आटा निकला है इसे निकाल देंगे। थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं इसे। ये देखिए, इसी तरीके से हम बाकी सारी कचौरियाँ बना करके तैयार कर लेंगे। अब अगर आप हाथ से कटोरी नहीं बनाना चाहते तो इस तरीके से थोड़ा बेल करके इसे बड़ा कर लीजिए। और यहाँ पे हम रखेंगे अपना ये मिक्सचर। इस तरीके से आपको इसे बंद करना है। पांच कचौरी बना लिया है, तो चलिए पहले इसे फ्राई करके हम देख लेते हैं। एक छोटा सा आटा का टुकड़ा डाल के हम चेक करते हैं। तेल अगर गर्म हो तभी हम फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, हमारा तेल अच्छा गर्म है और यहाँ पे हम एक एक करके सारी कचौरियाँ डाल देंगे। ये लोहे की कढ़ाई में मैं फ्राई कर रही हूँ। लोहे की कढ़ाई से हमें आयरन मिलता है, जो कि बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। दो मिनट तक एक तरफ से फ्राई करने के बाद अब हम इसे पलट लेंगे।
गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और इसे दोनों तरफ़ से अच्छा गोल्डन आने तक हम फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, ये हर तरफ़ से गोल्डन कलर में आ गया है। इसे फ्राई करने में आपको आराम से पाँच से छः मिनट का टाइम लग जाएगा। तो यहाँ पे मेरी कचौरियाँ फ्राई होकर के तैयार है। अब इसे मैं निकाल लूँगी। अब जितना भी मसाला बचा है उसका हम बनाएँगे पराठा। अगर आप थोड़ा सा हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप पराठा बना करके खा सकते हैं, डीप फ्राई नहीं खाना पसंद करते हैं तो। और अगर आपको कचौरी पसंद है तो आप कचौरी बना सकते हैं। तो अब हम पराठा बनाने जा रहे हैं। सेम उसी तरीके से हम थोड़ा सा आटा लेंगे और बेलेंगे इसे। और यहाँ पे हम रखेंगे अपनी स्टफिंग और इसे हर तरफ से बंद करेंगे।
बिल्कुल ऐसे।
इसे हम सूखे आटे में थोड़ा सा डिप करेंगे और हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। जी, ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है क्योंकि ये पराठा है। तो ये देखिए, अब इसे हम सेक लेते हैं। यहाँ पे हमारा तवा अच्छा गर्म हो गया है और इसके ऊपर हम डाल देंगे पराठा। गैस की फ्लेम को मीडियम या फिर लो रखेंगे। ये एक तरफ से जैसे ही थोड़ा सा पक जाए हम इसे पलट लेंगे। और अब यहाँ पे मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा तेल, ऑयल। आप चाहें तो पराठे को बटर या फिर घी में भी बना सकते हैं। दूसरी तरफ से भी हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे अलट्टे पलटते हुए दोनों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे ये पराठा बिल्कुल तैयार है। इसी तरीके से हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। यहाँ पे हमारा मटर का पराठा और मटर की कचौरी बन करके तैयार है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, bye bye.